दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपकी अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वीडियो में राजस्थान संविदा एएनएम जो कोर्ट केस का मसला चल रहा है उसी के सारे के सारे डाउट्स जो है क्लियर करने वाला हूँ। 6000 बच्चियाँ हैं जो परेशान हैं, चिंतित हैं, दुखी हैं कि क्या होगा, भर्ती का क्या होगा, क्योंकि एक बेरोज़गार का मन होता है ना, बहुत सारी चीज़ें सोचने लगता है जब वो अकेले में बैठे होते हैं या घर वालों के सामने क्या जवाब हो उनके पास, क्या कुछ होने वाला उनकी भर्ती का। तो ये जो संविदा एएनएम की भर्ती है तीन हज़ार अट्ठावन पदों वाली, जिनके लिए छः हज़ार से ज़्यादा बच्चियाँ इंतज़ार कर रही हैं, बेटियाँ इंतज़ार कर रही हैं, बहनें इंतज़ार कर रही हैं कि उनका वेरिफिकेशन कब होगा। देखिए, वेरिफिकेशन भी बताने वाला हूँ कब तक होंगे। इसके अलावा वो जो कोर्ट केस है ना, उसका भी पूरा अर्थ समझाने वाला हूँ। और आरएनएस एजुकेशन न्यूज़ पर जब कोई बात आती है या कोई खबर आती है तो आप लोग को पता ही है कि प्रामाणिकता कितनी ज़्यादा होती है, कितना सच होता है हमारी बातों का। तो अब मैं बताता हूँ कि कोर्ट केस एक्चुअल में है क्या, और इस केस के मतलब तीन ही अर्थ हैं, ठीक है। डिस्पोज्ड ऑफ, ठीक है, यानी कि खारिज, अगली जो डेट आएगी या उससे अगली डेट आएगी उस पर हो जाएगा, डिपेंड करेगा कि सरकार इस पर क्या जवाब पेश करने जा रही है। सबसे पहले तो ये देखो, ये जो केस है दोस्तों जोधपुर हाई कोर्ट में लगा है। सिंपल और सरल भाषा में बात यह है, दिव्या चौधरी और अन्य जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने ये केस लगाया था। देखिए, कोई भी अभ्यर्थी जिसको ये लगता है कि उनके साथ गलत हुआ है तो वो कोर्ट जा सकता है या जा सकती है। इसमें यह ना सोचे कि ये कोर्ट क्यों गए, क्योंकि आप किसी का रास्ता नहीं रोक सकते। आपके साथ गलत होगा तो आप कहाँ जाएंगे, न्यायपालिका के पास जाएंगे। अब दिव्या चौधरी और अन्य बच्चियों को लगा कि यार ये तो गलत है, हमारी एनएम्स पूरी हो गई, अब हम क्यों नहीं फॉर्म भर पा रहे इक्कीस वर्ष की आयु के कारण। तो वैसे जाना इनका भी गलत नहीं है, ये ना सोचे कि ये गलत क्यों गए, ठीक है ना। कल को आपके साथ भी कोई ऐसी स्थिति बन जाए तो आपको भी जाना पड़े तो फिर आपको भी कोई गलत कहेगा। इसलिए इस बात में कभी भी विश्वास ना करें कि ये कोर्ट क्यों गए, जिनको लगेगा वो जाएगा, ठीक है। आप किसी को नहीं रोक सकते, ना आपके पैसों से ये गए हैं। तो इस बात का तो जवाब ये है मेरे पास, ये क्यों गए तो क्यों का जवाब तो ये है। अब ये जो दिव्या चौधरी और अदर्स जो लोग हैं, इनके एडवोकेट यशपाल खिलेरी जी थे, इन्होंने इनकी तरफ से पैरवी की और ऑनरेबल जो जस्टिस हैं चंद्रशेखर जी और ऑनरेबल जस्टिस कुलदीप माथुर, इन्होंने क्या किया 18 जुलाई को और बताया कि भाई कि जो विवाद है वो क्या है। इन्होंने कहा है जज साहब ने कि भाई जब डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी जो सीधी भर्ती है, परमानेंट भर्ती है, वहाँ तो आप लोग 18 साल ले रहे हो। There is no logic behind prescribing the minimum age limit of 21 years for contractual appointment. और यहाँ पर कोई भी ऐसा कर तर्क नहीं है कि आप लोग परमानेंट भर्ती के लिए तो 18 साल ले रहे हो और संविदा भर्ती के लिए आप लोग 21 साल उम्र कर, तो कौन सा ऐसा लॉजिक है। अब उसके बाद इन्होंने बताया कि एक written specific affidavit reply on this issue will Filled within period of two weeks. यहाँ पर इन्होंने जज साहब ने ये कहा कि एक लिखित स्पेसिफिक एफिडेविट शपथ पत्र पेश किया जाए इस इशू पर, इस विवाद पर, ठीक है। वो दो सप्ताह के अंदर अंदर एक एफिडेविट पेश करे सरकार कि ऐसा क्यों है कि परमानेंट के लिए तो एज जो है minimum age for direct recruitment is 18 years, there is no logic behind prescribing the minimum age limit of 21 years for contractual appointment, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया है, प्रेस्क्राइबिंग है दोस्तों ये, ठीक है। उसके पीछे बताया गया कि भाई यहाँ 21 साल करने का कारण क्या है और वहाँ 18 साल करने का कारण क्या है, इस पर एक एफिडेविट मांगा गया है। Post this matter on seventh August. अब ये सात तारीख को हियरिंग होनी है, दो सप्ताह का सरकार को जवाब दिया गया था कि भाई आप लोग जवाब पेश करें दो सप्ताह के अंदर, ठीक है। मैं एक दो दिन के अंदर ये भी बता दूंगा इसमें जवाब पेश किया गया अब तक या नहीं किया गया। अब यहाँ पर बताया गया है in the mean time and till the next date of hearing the impugned recruitment process may continue but the final result of the selection for the post of ANM shall not be declared. अब इन्होंने बताया कि भाई ये जो विवादित जो भर्ती है या विवादित जो कंटेंट है इसकी वजह से रिक्रूटमेंट प्रोसेस, देखिए आप लोग रिक्रूटमेंट प्रोसेस में कंटिन्यू, ठीक है, रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है या प्रक्रिया है वो कंटिन्यू रखी जा सकती है। काफ़ी सारे बच्चों को लग रहा हो कि यार ये कोर्ट केस के कारण तो नहीं हमारे डीवी नहीं हो रहे, ऐसा कुछ भी नहीं है। कोर्ट ने बिल्कुल भी कहीं रोक नहीं लगाई है। कोर्ट ने ये कहा कि ये जो चीज़ें हैं या भर्ती प्रक्रिया वो जारी रखी जा सकती है, बस ये है final result of the selection for the post of ANM shall not be declared, यानी कि अंतिम परिणाम जारी नहीं किया जा सकता। कब तक? सात आठ दो हज़ार चौबीस तक। कोर्ट ने कहीं पर भी भर्ती प्रक्रिया को रोकने के लिए नहीं कहा, सिर्फ फाइनल रिजल्ट जारी करने पर स्टे किया है। अब सुनो, सात तारीख तक तो वैसे भी फाइनल रिजल्ट नहीं आने वाला था, इसलिए कोई मतलब नहीं है। अब ये पूरा का पूरा मामला जो है ना आप लोगों के सामने है। कोर्ट ने क्या कहा वो मैंने बता दिया कि इक्कीस साल क्यों रखी है संविदा में, अठारह साल परमानेंट में क्यों है, इस पर एफिडेविट पेश करो दो सप्ताह के अंदर, और ये केस सात अगस्त को सुना जाएगा, और जब तक ये केस सुना जाएगा तब तक आप भर्ती प्रक्रिया को जारी रख सकते हो और फाइनल रिजल्ट जारी नहीं कर सकते। तो ये चार टप्पे हैं। अब इनका मतलब क्या है आगे देखिएगा। ये केस जो है ना बहुत पहले से चल रहा था भाई, दो हज़ार तेईस से। काफ़ी सारे बच्चियों को लगता है कि ये केस तो अभी आ गया विवादों में, नहीं भाई, जब भर्ती निकली थी तभी आ गया था, ठीक है ना, जब भर्ती निकली थी तभी आ गया था। देखिए सबसे पहले इसमें आर्डर आया था आठ अगस्त दो हज़ार तेईस को, उसके बाद छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को, उसके बाद नौ नवंबर दो हज़ार तेईस को, उसके बाद फरवरी सत्ताईस दो हज़ार चौबीस को, उसके बाद मई दो हज़ार चौबीस को, उसके बाद जुलाई अट्ठारह दो हज़ार चौबीस को। अंतिम ऑर्डर छः तारीख हुआ, छः छठवां ऑर्डर जो आया था इस, इसी केस में अट्ठारह जुलाई को, जिस पर ये इन्होंने फाइनल लिस्ट पर रोक लगाई। तो आज से नहीं है ये याचिका, जब निकला था रिक्रूटमेंट तब से लग गई थी। तो ये ना सोचे कि भाई अभी कोई आके और घुस गया और भर्ती को रोकने के लिए, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, जिसको गलत लगे वो जाएगा। अब, अब सुनो मेरी बात, ये जो केस है देख सकते हैं आप लोग, ग्यारह ओब्लिक दो हज़ार तेईस दिव्या चौधरी है, बहुत सारी लड़कियाँ हैं, ठीक है ना, बहुत सारी हैं भाई, पूरे राजस्थान की बच्चियाँ हैं इसमें जिन्होंने ये केस किया जोधपुर हाई कोर्ट में, ठीक है। इनकी एएनएम्स पूरी हो गई, उन्नीस साल की उम्र हुई होगी, किसी की साढ़े उन्नीस हो रही होगी, बीस हो रही होगी, लेकिन ये फॉर्म नहीं भर पा रही थी इक्कीस साल की उम्र के चलते। इस कारण से इनको यहाँ पर कोर्ट ने याचिका लगाई और कोर्ट में जो भी फैसले आप लोगों के सामने। अब दोस्तों जो संविदा के रूल्स थे, ठीक है ना, कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स सी एस आर, आप लोगों का उत्तर इसी में छिपा है कि भाई क्यों रखा गया, इक्कीस साल क्यों रखी, अट्ठारह साल क्यों रखी। अब देखिए भाई, ये सारा तय करने का राइट किसको है, सरकार को है। सरकार कौन है, राजस्थान सरकार। अब वो कर सकती। आपके जो संविदा रूल्स थे, देखिए दोस्तों ये जो मैं लाइनें बता रहा हूँ ना, इस बेसिस पर ये, ये, ये जो केसेज है ये खारिज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, खारिज हो जाएगा। ये जो लाइन छः नंबर पे एक लिखा है आयु, इन नियमों के अधीन संविदा पर रखे जाने के लिए कोई अभ्यर्थी आवेदनों की प्राप्ति के लिए नियत अंतिम तारीख के ठीक बाद आने वाली जनवरी के प्रथम दिन को 21 वर्ष की आयु प्राप्त किया हुआ होना चाहिए। इन नियमों के अधीन नियुक्ति के लिए ऊपरी आयु सीमा 40 वर्ष होगी, यानी कि 21 साल का नियम कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में है और संविदा नियमों के तहत ही आप लोगों की ये भर्ती जो है हो रही है एएनएम संविदा वाली। इसलिए पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं डरना है। अब देखिए कोर्ट में पैरवी पर डिपेंड करता है, आपका वकील क्या बोलता है, आपका मतलब सरकार का वकील क्या बोलता है, पिटिशनर जो याचिका करते हैं उनका वकील क्या बोलता है, उन सारी चीज़ों को देख करके जज साहब है जो मेरिट के आधार पर डिसीजन दे देते हैं। तो ये जो फैसला है ये अब बस इन चंद लाइनों पर टिका हुआ है। अब ये देखिए सरकार यहाँ पर नीति निर्धारण करती है, सरकार नियम बनाती है, रेगुलेशंस बनाती है। अब सरकार से ये नहीं पूछ सकते क्यों बनाया, भाई लगा होगा सरकार को कि इक्कीस साल जो एज है हमारे कॉन्ट्रेक्चुअल नियमों की रहने वाली है, सी एस आर नियमों की रहने वाली है। अब क्यों रहने वाली है, अब क्यों का जवाब तो देखिए जिन्होंने बनाया वो देंगे, लेकिन एफिडेविट जो पेश होगा उसमें यही किया जाएगा कि सरकार ने इस वजह से इक्कीस साल उम्र संविदा नियमों में रखी है, ठीक है। कह देगी कि ऐसी कोई भर्ती नहीं है जो हम अठारह साल के बच्चों को भर्ती कर सकें, कुछ भी कारण होगा, तर्क तो इन्हें देना होगा ना। तो ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, क्योंकि सी एस आर रूल्स के तहत ये भर्ती हो रही है और सी एस आर रूल्स में एज का जो क्राइटेरिया है वह ट्वेंटी वन ईयर्स का, इक्कीस साल का, इसलिए जो भर्ती है पूरी होगी, कंप्लीट होगी, कोई चिंता की बात नहीं है। अब बात सुन लो भाई कि आप लोगों के जो हैं डीवी कब होंगे। देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना किसका काम है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का। वो अगले कुछ दिनों के अंदर, यानी कि अब तो अगस्त में शुरू होंगे, ये बात मान लो, सीधी सरल बात ये है। अगस्त में भी कब तक होंगे, अभी कुछ दिनों के अंदर जो है नेक्स्ट वीक जो आएगा ना, अगला सप्ताह आएगा, उसमें पता चल जाएगा कब से होंगे, ठीक है साथियों। इसलिए चिंता नहीं करना, एएनएम जितने भी बच्चे हैं इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे सबसे कहूँगा चिंता मत करो, आप अपने कागज़ तैयार रखो, ऐसा कोई बड़ा केस है नहीं। सात अगस्त को अगर सरकार यहाँ पर जवाब दे देती है तो ठीक है, अन्यथा अगली जो डेट मिलेगी उस पर यह केस क्लियर हो जाएगा। इससे ना तो आपकी भर्ती रुकने वाली है, ना भर्ती रद्द होने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा।
निष्फिक्र रहो आप तो, ठीक है, चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है। चार लाइनों का आदेश था, इसमें कुछ नहीं है, ये आराम से अगले सात तारीख को या उससे अगली तारीख हो जाएगा। जब तक होगा उससे पहले आपका फाइनल रिजल्ट वैसे भी नहीं आना, ठीक है भाई। सात अगस्त को बताओ कौन सी फाइनल रिजल्ट आ रहा था आप लोगों के एएनएम्स का, जो संविदा वाली भर्ती है, नहीं आ रहा था ना, इसलिए चिंता मत करो, जब जो होगा ना हम बता देंगे और ये केस खारिज हो जाएगा, डिस्पोज्ड ऑफ, ठीक है। एक ही लाइन लिखी आएगी यहाँ पर, डिस्पोज्ड ऑफ, ठीक है साथियों, यहाँ पर ये देख जज साहब, ये अगले मैटर में डिस्पोज ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो चिंता मत करो, वेरिफिकेशन के लिए जल्द डेट आएगी। देखिए अब डेट किस तारीख से शुरू होगी ये तो देखिए कंफर्म हम नहीं कह सकते कि भाई पाँच तारीख से होंगे, दस से होंगे, लेकिन ये मान के चलो अगस्त में दस से पहले शुरू होने की संभावना है। अब कौन सी तारीख को होंगे वो नहीं पता, ठीक है, थोड़ा बहुत मोटा मोटी तौर पर एक अनुमान अंदाज़ा बताया जाता है, बाकी विश्लेषण के साथ हमने बता दिया है क्यों ये इक्कीस साल रखी गई, कॉन्ट्रैक्चुअल नियमों में था इसीलिए यहाँ पर नोटिफिकेशन में चीज़ें दी गई। कोर्ट ने क्या कहा भाई अट्ठारह क्यों रखते हो, इक्कीस क्यों रखते हो, तो भाई ये कोर्ट की समझ है, अट्ठारह क्यों रखते हैं, इक्कीस क्यों रखते हैं, ठीक है, वो सब कुछ हो जाएगा, ये याचिका खारिज हो जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, देखिए अब जो दूसरा भी पक्ष सुन लो, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ये जितनी भी बच्चियाँ पिटिशनर्स हैं याचिका लगाने वाली, इनको शामिल कर सकते हैं, बस इतना सा होगा और कुछ नहीं होगा। और नियमों के अकॉर्डिंग तो ये भी इनको भी बाहर होना पड़ेगा, आई थिंक, मेरा ये मानना है, ठीक है। तो ये जानकारी थी, सोचा काफ़ी सारी बच्चियाँ लगातार इसी के को लेकर के टेंशन में कि यार वो कोर्ट केसेज क्या था क्या था, तो सोचा आज थोड़ा सा जानकारी डिटेल से ली और सारी डिटेल हम प्राप्त कर ली और आप लोगों के सामने बता दिया कब केस लगा, क्या कुछ है। ये बस ये छः नंबर का पॉइंट है ना, ये पेश हुआ और याचिका खारिज, ठीक है, कोई बड़ी बात है नहीं। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और चैनल को सब्सक्राइब मैं कहूँगा कि पाँच पाँच लोगों से और करवा दो। आप लोगों से काफ़ी बार निवेदन कर चुके, पाँच लोगों से सब्सक्राइब सिर्फ हमें यही चाहिए आप लोगों से करवा दो, बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, सब तक जानकारी जाएगी। और ऐसा नहीं है सिर्फ नर्सिंग और पैरामेडिकल की डिटेल्स आने वाली हैं इस चैनल पे, लगभग राजस्थान की जो भी भर्ती निकलती है उसके वीडियो मिलते हैं, चाहे कोई भी भर्ती निकले और कोई भी भर्ती आगे निकलेगी तो भी जानकारी सब भर्तियों की मिलेगी, रिजल्ट्स की मिलेगी, उनके तमाम अपडेट्स हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। ज्वाइन कर लो, नर्सिंग का भी टेलीग्राम अलग है और दूसरी भर्तियों के लिए भी टेलीग्राम चैनल अलग है, दोनों ज्वाइन कर लो, फायदे में रहोगे, दोनों पर अलग अलग डिटेल्स आती हैं, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।